Hello guys, welcome back to my channel Shine with Nikhil में। तो जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि हम लोग 1909 से 1935 के बीच में जो संवैधानिक परिवर्तन हुए भारत में, उसको हम लोग एक एक करके देखेंगे। तो हमने पिछले वीडियो में 1909 का आ, ये अधिनियम देखा था, भारत शासन अधिनियम। अब हम देखेंगे 1919 का ये भारतीय शासक अधिनियम, ठीक है, जिसे हम मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार कहते हैं, ठीक है। तो इसका सबसे पहले थोड़ा सा परिचय देख लेते हैं। भारत सचिव मोंटेग्यू नवंबर 1917 में स्वयं भारत आए तथा नेताओं से भेंट की, ठीक है। तो मोंटेग्यू जिसने सुधार किया था वे नवंबर 1917 में भारत आए और उन नेताओं से भेंट किया और उन नेताओं का का एक समिति गठित किया गया जिसमें प्रमुख नेता थे भूपेंद्र नाथ वसु, चार्ल्स रॉबर्ट तथा सर विलियम ड्यूक, ठीक है। इस समिति ने वायसराय चेम्सफोर्ड के साथ मिलकर मोंटेग्यू महोदय की सुधारों का मस, मसौदा तैयार करने में सहायता की और इन लोगों का जो एक कमेटी बना था मोंटेग्यू के साथ उन लोगों ने एक मसौदा तैयार किया और इसकी सिफारिशों के आधार पर ही भारत सरकार अधिनियम 1919 बना और इसी के रिलेटेड करके ही ये भारत सरकार अधिनियम 1919 बनाया गया। तो हम लोग पिछले वीडियो में 1909 का मोंटेग्यू सुधार सॉरी 1909 का सुधार देखा था। अब हम देखेंगे 1909 का ये क्या क्या इसमें सुधार हुआ था, ठीक है। पहला सुधार, इस अधिनियम में एक सदनीय विधान परिषद के स्थान पर केंद्र में द्विसदनीय व्यवस्था आरंभ हुई। अब एक सदनीय विधान परिषद को उन लोगों ने दो पार्टों में डिवाइड कर दिया। एक सदन राज्य परिषद कहलाया और दूसरा केंद्रीय विधानसभा। राज्य परिषद और केंद्रीय विधानसभा, एक राज्य में आपका परिषद बना और एक केंद्र में, इसको दो पार्टों में डिवाइड कर दिया गया, ठीक है। दूसरा, राज्य परिषद जो उपसदन था में साठ सदस्य थे, जिसे राज्य परिषद को यहाँ उपसदन कहा गया और उसमें कितने सदस्य थे? साठ सदस्य थे, जिनमें से 26 गवर्नर जनरल द्वारा मनोनीत होते थे। इसमें 26 गवर्नर जनरल जो 60 सदस्य थे उनमें से 26 को गवर्नर जनरल ही मनोनीत किया करते थे और 34 निर्वाचित हो, होने थे और चौंतीस चौंतीस को निर्वाचित किया जाता था। ये सदस्य पाँच वर्षों के लिए बने बनने थे और ये लोगों का कार्यकाल पाँच वर्षों तक रहता था। मताधिकार बहुत सीमित था और मताधिकार भी उन लोगों का बहुत सीमित था। केवल वही लोग जिनकी आय दस हजार रुपये वार्षिक थी अथवा जो न्यूनतम सात सौ पचास रुपये वार्षिक भूमि कर के रूप में देते थे, उन्हें ही मत का अधिकार प्राप्त हुआ था। मतलब जिनका वार्षिक आय आपका था दस हज़ार रुपये और जो सात सौ पचास रुपये वार्षिक भूमि कर देते थे उन्हीं को मत का अधिकार दिया गया था। दूसरे प्रत्याशी को किसी विधानमंडल का अनुभव होना चाहिए था अथवा वह किसी विश्वविद्यालय की सीनेट का सदस्य होना चाहिए था। अब दूसरा क्राइटेरिया क्या रखा मतदान के लिए? प्रत्याशी को विधानमंडल का एक्सपीरियंस होना चाहिए था या तो उन्हें कोई भी यूनिवर्सिटी के सीनेट का सदस्य भी होने चाहिए थे। इसके अतिरिक्त वह अधिकारी भी होना चाहिए, मतलब वो कोई ऑफिसर भी होने चाहिए थे। नेक्स्ट, तीसरा क्या सुधार रहा था? केंद्रीय विधानसभा में 145 सदस्य थे। अब जो दूसरा पार्ट था केंद्रीय विधानसभा, उसमें 145 सदस्य थे, जिनमें 104 निर्वाचित तथा 41 मनोनीत होते थे। उसमें से 104 निर्वाचित होते थे और 41 मनोनीत होते थे। सभा का कार्यकाल तीन वर्ष था और इनका इसका कार्यकाल कैसा था? तीन वर्ष तक था, परंतु गवर्नर जनरल की इच्छा पर बढ़ाया भी जा सकता था, मगर ये गवर्नर जनरल की इच्छा पर डिपेंड करता था कि वो उन लोगों का कार्यकाल बढ़ाएँ या नहीं बढ़ाएँ। चौथा सुधार, यहाँ भी मताधिकार बहुत ही सीमित रखा गया था। अब केंद्रीय परिषद में भी मताधिकार बहुत ही सीमित रखा गया था, क्योंकि ज़्यादा लोगों को वोट देने का अधिकार नहीं दिया गया था, क्योंकि वे लोग, वो अंग्रेज सोचते थे कि वे लोग अपने अधिकार का गलत उपयोग कर लेंगे। वे लोग भारत, भारतीय लोगों को नासमझ समझते थे कि वो लोग क्या ही शासन करेंगे, तो वो लोग इस, इसीलिए सोच समझ के ही ये चीज़ उठाते थे और वे एक अपना क्राइटेरिया रखते थे। तथापि वह राज्य परिषद जितना कम तो नहीं था, केवल वही व्यक्ति मत दे सकता था जो मतदाता पंद्रह रुपये मासिक किराया देता हो। इसमें क्राइटेरिया क्या रखा गया कि पंद्रह रुपये मासिक किराया देता हो अथवा पंद्रह रुपये वार्षिक नगर पालिका कर देता हो, या फिर पंद्रह रुपये नगर पालिका कर के रूप में वो देता हो, अथवा न्यूनतम दो हज़ार वार्षिक आय पर कर देता हो। मतलब और या तो दो हज़ार रुपया वार्षिक कर वो वार्षिक आय पर वो कर अपना देता होगा टैक्स, जो दो हज़ार रुपया कमाता है उसी में वो दो हज़ार के हिसाब से टैक्स देता हो, अथवा पचास रुपये वार्षिक भूमि कर देता हो, या फिर पचास रुपये वो भूमि कर देता हो। मतलब इन चारों में से कोई एक क्राइटेरिया क्राइटेरिया वो में वो सफल रहता हो या फिर वो एलिजिबल रहता हो तो वो अपना मताधिकार प्राप्त कर सकता था। ठीक है। वायसराय की कार्यकारिणी के आठ सदस्यों में तीन भारतीय होते थे। वायसराय की कार्यकारिणी में आठ सदस्य टोटल होते थे, उसमें से तीन भारतीय होते थे। पृथक निर्वाचन की आलोचना की गई, किंतु इसका विचार किया गया। यह मुस्लिमों के साथ साथ सिखों एवं यूरोपीय लोगों को भी प्राप्त हो गया। अब इसका अधिकार सिखों और यूरोपीय लोगों को भी प्राप्त हो गया था। ठीक है, पांचवा सुधार देख लेते हैं। इस अधिनियम का एक महत्वपूर्ण एवं विवादास्पद प्रश्न था प्रांतों में द्वैत शासन का लाया जाना। तो इस, इस अधिनियम का महत्वपूर्ण एवं विवाद विवाद का जो प्रश्न था उसमें था कि प्रांतों में द्वैत शासन का लाया जाना, ठीक है। इसके अंतर्गत प्रांत, प्रांतीय विषयों को दो भागों में बांट दिया गया। अब इसके अतिरिक्त प्रांतीय विषयों को दो भागों में बांटा गया, पहला आरक्षित और दूसरा हस्तांतरित, ठीक है। आरक्षित विषयों का प्रशासन गवर्नर अपने उन सदस्यों की सहायता से करता था जो मनोनीत होते थे एवं विधानमंडल के प्रति उत्तरदायी नहीं थे, ठीक है। हस्तांतरित विषयों का प्रशासन गवर्नर उन सदस्यों की सहायता से करता था जिन जिन, जिन्हें वह निर्वाचित सदस्यों से नियुक्त करता था। अब हस्तांतरित विषयों का प्रशासन गवर्नर किससे सहायता लेते थे? तो जो निर्वाचित सदस्य से नियुक्त होकर आते थे। ये लोग सदन के प्रति उत्तरदायी थे, परंतु वे गवर्नर की इच्छा पर ही अपने पदों पर बने रहते थे। और टोटल वो डिपेंडेंट किस पे थे? गवर्नर की इच्छा पर वे अपने पद पर रह सकते थे। यह दोहरी शासन प्रणाली थी जो 1 अप्रैल 1921 को आरंभ की गई थी तथा 1 अप्रैल 1937 तक चलती रही। और यह दोहरी शासन कब तक चलती रही? इसी तरह 1 अप्रैल 1921 तक से 1 अप्रैल 1937 तक ये चलती रही। यद्यपि बंगाल में वर्ष 1924 से 1927 तक तथा मध्य प्रांत में वर्ष 1924 से 1926 तक कार्य नहीं कर सकती थी। अब इसके बीच जो शासनकाल है उसमें यह कार्य नहीं कर सकती थी। और सातवां और अंतिम सुधार, विभिन्न प्रांतों में सीटों का विभाजन जनसंख्या के आधार पर ना होकर संबंधित राज्य के महत्व पर होता था। मतलब जिस राज्य का जितना महत्व है उसी पर वो विभाजन होता था सीटों का, ठीक है। अब भारत सचिव तथा उनके कार्य कार्यालय का खर्च ब्रिटिश सरकार पर डाल दिया गया। अब अब भारतीय सचिव का खर्चा किस पे डाल दिया गया? तो ब्रिटिश सरकार के ऊपर डाल दिया गया। तो आशा करता हूँ कि आपको मॉन्टेग्यू का सुधार समझ में आ गया होगा पूरे अच्छे तरीका से। और मैंने पॉइंट वाइज पॉइंट इसलिए डिस्कस किया है क्योंकि आप लोगों को नोट्स बनाने में कोई भी दिक्कत ना हो और समझने में भी कोई दिक्कत ना हो। तो इसी इसी तरह आप मेरे साथ अब मेरे इस चैनल पे बने रहिए। इनफैक्ट मेरा क्या चैनल है, ये आप लोगों का चैनल है, आप लोग ही को, आप लोग नॉलेज गेन करिएगा और मुझसे मुझे इससे बहुत ही खुशी होगी। So thank you.